Hello friends, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है आप सबके लिए, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, आप सबके बहुत से कमेंट्स भी आ रहे थे इस टॉपिक को लेके कि मैम मेरा 9वां महीना चल रहा है और इस टाइम बच्चे की हलचल कितनी होती है, कितने बार होती है और मेरे बच्चे की हलचल बहुत कम हो रही है, तो क्या ये नॉर्मल है? ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। और 9वें महीने में कब आपको हॉस्पिटल तुरंत पहुंचना चाहिए, ये सारी बातें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें, एक बात अच्छे से सुने और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी है उसको भी दबा लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, जैसे कि pregnancy का 9वां महीना बहुत ही ज़्यादा खास होता है। एक तो इसलिए क्योंकि आपकी डिलीवरी कभी भी इस महीने में हो सकती है। हाँ जी, 9वां महीना लगते ही आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है। और ये महीना खास इसलिए होता है क्योंकि आपका बेबी भी आपके पास आने वाला होता है। तो अगर आपकी डिलीवरी 37वें हफ्ते के बाद कभी भी हो जाए, बिल्कुल सेफ होती है। इस महीने आपको ये तो पता होता ही है कि बच्चे की हलचल पहले जैसी नहीं होती है, बच्चे की हलचल में थोड़ी कमी आ जाती है। इसलिए डॉक्टर भी आपको स्पेशली 9वें महीने में बच्चे की हलचल को नोटिस करने की सलाह देते हैं, बच्चे की हलचल को यहाँ तक कि काउंट करने की भी सलाह देते हैं। मतलब कि आपको pregnancy के 9वें महीने में बच्चे की हलचल को लेकर सतर्क रहना चाहिए। टाइम टू टाइम बच्चे की हलचल को आपको नोटिस करना चाहिए। जानते हैं आपका बच्चा 9वें महीने में कैसे हलचल करेगा? जैसे कि फ्रेंड्स, 9वें महीने में क्या होता है, बेबी अच्छी तरीके से डेवलप हो जाता है। तो फ्रेंड्स, pregnancy के 9वें महीने में आपको अपने बेबी की किक्स या हलचल जो भी महसूस हो वो बहुत ज़्यादा करीब से फील होगी। आप अपने पेट पर हाथ रखेंगे तो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे लगेगा कि बेबी का पैर बिल्कुल यहीं पर है, मेरे हाथ के पास ही है। तो इस तरीके से मतलब बेबी की जो हलचल है वो आपको बहुत ज़्यादा करीब से फील होती है। लेकिन इस हलचल में जरा सा भी बदलाव आपको नजर आता है तो आपको ऐसे में तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इसके बाद जैसे कि आपका बेबी 9वें महीने में अपनी डिलीवरी की सही पोजीशन में आ जाता है, मतलब सेफलिक पोजीशन में आ जाता है, अपना सर नीचे और पैर ऊपर कर लेता है। लेकिन बहुत से बच्चे 9वें महीने में भी अपनी सही पोजीशन में नहीं आ पाते हैं और उल्टी सीधी पोजीशन में रहते हैं, जैसे कि पैर नीचे रहते हैं, सर ऊपर रहता है या दाएं बाएं सर रहता है, इस तरीके की पोजीशन में होते हैं। तो उस सिचुएशन में तो आपको और ज़्यादा बच्चे की हलचल पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है, क्योंकि जब बच्चा उल्टा आड़ा तिरछा होता है ना तो बच्चे की हलचल आपको ठीक तरीके से फील नहीं हो पाती है। तो अगर ऐसा है तो आपको अपने बच्चे की हलचल पर बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान देने की ज़रूरत होती है। इसके बाद आपका बेबी 9वें महीने में जो भी मूवमेंट या किक करेगा वो बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रांग फील होंगी। अगर बेबी आपके पेट में जोर से किक करता है या फिर हलचल करता है तो आपको पूरा पेट ही हिल जाता है।
9वें महीने में इस तरीके की हलचल आपको फील होती है। इसके बाद जैसे आपको पता है ही कि 9वें महीने में बेबी का पूरा साइज बढ़ जाता है। अब गर्भाशय में बच्चे को ज़्यादा जगह नहीं मिल पाती है, जिस वजह से आपका बेबी कम हलचल कर सकता है और साथ में बच्चे का सर भी नीचे आ जाता है, तो आपके पेल्विस एरिया में जाकर फिक्स होने लगता है, मतलब बेबी ड्रॉपिंग हो जाती है, जिस वजह से बच्चे के शोल्डर और सर फिक्स हो जाता है। तो बच्चा जो मूवमेंट करेगा वो केवल अपने पैरों की ही करेगा और वो मूवमेंट आपको नाभि के आसपास फील हो सकती है। ज़्यादा जो ध्यान रखने की आपको ज़रूरत है कि इस महीने में बच्चे की कम से कम 2 घंटे में 10 से 12 बार हलचल होनी ही चाहिए। अगर आपको नहीं फील हो रही है तो आप क्या करें, शांति भरे माहौल में अपने बेड पर लेट जाएं, लेफ्ट करवट करके, और 2 घंटे तक लेटे रहें और बच्चे की हलचल को ठीक तरीके से फील करने की कोशिश करें। अगर आपका बच्चा नॉर्मल तरीके से हलचल कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर बच्चे ने बहुत ही कम हलचल की या आपको पता ही नहीं चला हलचल का, तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं, क्योंकि शायद कोई दिक्कत हो सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने जानी कि 9वें महीने में बच्चा कैसे हलचल करता है, कितनी बार हलचल करता है और कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो को जल्दी से एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। मिलते हैं ऐसे ही एक नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और दूसरों को भी खुश रखिए। Bye bye, thank you.